महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं pgdca फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत आने वाले सब्जेक्ट एमएस एक्सेस के बारे में। एमएस एक्सेस में क्या महत्वपूर्ण है? वैसे तो dca और pgdca इन दोनों का सिलेबस एमएस एक्सेस को लेकर सेम है, बिल्कुल सेम एज it is, जैसा कि dca में दिया गया है सेम सिलेबस pgdca में दिया गया है। लेकिन अगर हम पेपर देखेंगे, क्वेश्चन पेपर देखेंगे, तो दोनों में प्रश्न लगभग एक जैसे रहते हैं, लेकिन आगे पीछे आते हैं। आगे पीछे आने का मतलब बिल्कुल सेम पेपर नहीं आएगा, लेकिन प्रश्नों को घुमाकर दे दिया जाएगा। तो इसके लिए आप तैयार रहें। अगर dca का आपने प्रश्न पत्र नहीं देखा है तो dca वाला एक वीडियो जो ऑलरेडी चैनल पे आ चुका है उसको जरूर देख लेना। dca जो फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत एमएस एक्सेस का हमने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया था, उसको देख लेना, तो वहां से कुछ आइडिया आपको लग जाएगा। साथ में आज हम pgdca फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत एमएस एक्सेस की बात करेंगे। इसकी बात करने के पहले एक जरूरी जानकारी, यदि आप notes लेना चाहते हैं, notes आपको कैसे मिलेंगे? डायरेक्ट क्यूआर कोड के माध्यम से पचास रुपए की पेमेंट आपको करनी है और व्हाट्सएप पे आपको notes अवेलेबल हो जाएंगे। कैसे होगा प्रोसेस की वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से वीडियो को जरूर देखिए। notes कैसे मिलेगा आपको उसके लिए वो वीडियो को देखेंगे, आपको पूरी जानकारी वहां से लग जाएगी और इस notes को आप ले सकते हैं एग्जाम की तैयारी के हिसाब से। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं यूनिट वन की। तो एमएस एक्सेस के अंतर्गत सबसे पहला महत्वपूर्ण प्रश्न आता है डीबीएमएस के बारे में। भाई डीबीएमएस होता क्या है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है। इसके साथ आता है डेटा मॉडल के बारे में बताइए, डेटा मॉडल क्या होता है। अब डीबीएमएस है तो आरडीबीएमएस भी बहुत महत्वपूर्ण है, रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, और ये बहुत आवश्यक प्रश्न है। डीबीएमएस आरडीबीएमएस ये दो चीजें यूनिट वन से आपको बहुत अच्छे से तैयारी करके जाना है, इन दोनों के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। इंटीग्रिटी रूल ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। नॉर्मलाइजेशन क्या होता है इसको समझाइए, और साथ में एमएस एक्सेस में कौन कौन से ऑब्जेक्ट होते हैं समझाइए। मैं आपको सिर्फ उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बता रहा हूं जो अक्सर प्रश्न पत्र में पूछे जाते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसकी तैयारी आपको अच्छे से कर लेनी है ताकि आपका जो आने वाला एग्जाम है उसमें आपको ज्यादा गहराई में पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े और कम पढ़ के भी आप अच्छे नंबरों से पास हो जाए। ठीक है, ये जो प्रश्न मैंने बताया यूनिट वन से, इनकी तैयारी बेहतर कर लीजिएगा। यूनिट टू की अगर बात करें, डेटा टाइप क्या होता है, पहला प्रश्न डेटा टाइप क्या होता है। दूसरा प्रश्न दो हज़ार तेरह में एमएस एक्सेस दो हज़ार तेरह में टेबल कैसे बनाते हैं। टेबल पहला ऑब्जेक्ट है। एमएस एक्सेस के अंतर्गत अलग अलग ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे यहां पर ऑब्जेक्ट की बात हुई है प्रश्न में, ऑब्जेक्ट कौन से, तो एक टेबल उसका एक ऑब्जेक्ट होता है। टेबल के बाद और जो ऑब्जेक्ट आते हैं जैसे कि क्वेरी आता है, फॉर्म आता है, रिपोर्ट आता है, वो आगे वाली यूनिट्स में आपको देखने को मिलेगा। पहला है टेबल, तो टेबल कैसे बनाते हैं उसके बारे में समझाना है।
इसके अलावा वैलिडेशन रूल्स का क्या उपयोग होता है, क्या होता है समझाइए। फाइंड रिप्लेस का इस्तेमाल कैसे करते हैं, फिल्टर और सॉर्ट क्या होता है इसके बारे में समझाइए। ये महत्वपूर्ण प्रश्नों में आता है। यूनिट थर्ड की बात करें तो रिलेशनशिप और इसके प्रकार बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है। रिलेशनशिप क्या होती है और इसके कौन कौन से प्रकार होते हैं। आपने पढ़ा होगा वन टू वन रिलेशनशिप होती है, वन टू मैनी होती है, मैनी टू वन होती है, मैनी टू मैनी होती है। वही सारी चीजें यहां पर आपको डिस्क्राइब करना है। क्वेरी से आप क्या समझते हैं, क्वेरी क्या होती है। अब ये क्वेरी वाला जो प्रश्न है इसके अंतर्गत एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न अगर मैं कहूं तो वो आता है कि डुप्लीकेट क्वेरी और अनमैच्ड क्वेरी को समझाइए, क्या होता है डुप्लीकेट क्वेरी और अनमैच्ड क्वेरी। साथ ही रेफरेंशियल इंटीग्रिटी क्या होती है इसको समझाइए। इसके अलावा एमएस एक्सेस में क्वेरी और फिल्टर के बीच में डिफरेंस क्या होता है ये समझाइए। ठीक है, यूनिट थर्ड से ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो अभी मैंने आपको बताया इनकी तैयारी बेहतर तरीके से करके जाना है। यूनिट फोर्थ में आपको ओवरऑल फॉर्म के बारे में बताया गया। फॉर्म क्या है, फॉर्म is a object, जो कि एमएस एक्सेस का एक ऑब्जेक्ट है। तो फॉर्म में कितने प्रकार के होते हैं, क्या होते हैं, इसके बारे में कैसे बनाए जाते हैं, हेडर फुटर क्या होता है और फॉर्म में कौन कौन से कंट्रोल होते हैं। कंट्रोल वाला जरूर पढ़ के जाइएगा अच्छे से, ये अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, अब यूनिट फिफ्थ की बात करें तो ओवरऑल यहां पर केवल रिपोर्ट के बारे में जानकारी है, लेकिन रिपोर्ट से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक तो क्या होती है रिपोर्ट, कितने प्रकार की होती है ये बता दिए। दूसरा सिंगल और मल्टी टेबल रिपोर्ट, ये सौ प्रतिशत इसकी तैयारी करके जाना, ये प्रश्न पूछा जाएगा। सिंगल और मल्टी टेबल रिपोर्ट्स क्या होती हैं, इसके अलावा रिपोर्ट्स कैसे बनाते हैं इसको समझाइए, प्रिंट करने की प्रोसेस। तो ओवरऑल तीन चार प्रश्न यूनिट फिफ्थ से जो रिपोर्ट से रिलेटेड है तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये आज के वीडियो में हमने बात की है एमएस एक्सेस, dca और pgdca. pgdca वालों का आज का वीडियो था। P G D C A first semester M S Access के अंतर्गत आने वाले सभी यूनिट्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। नोट्स लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक है, वहां पर जाओ, चेक करो कैसे आपको नोट्स मिलेगा, आसान तरीके से आप उसे ले सकते हैं।